हेलो दोस्तों, <clears throat> स्वागत है आपका मेरे चैनल। और मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि हमने पिछले वीडियो में समझा था क्लिपबोर्ड और फॉन्ट के बारे में, जो कि home menu पर है। अब हम समझेंगे पैराग्राफ और स्टाइल और एडिटिंग के बारे में। हम आज पूरा मेन्यू ख़त्म कर लेंगे home menu, ठीक है। आज हमारा दूसरा पार्ट है ms word का, जो कि 2010 है, जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको समझाया था। अब हम चालू करते हैं बुलेट्स से। देखिए बुलेट्स का काम क्या होता है। बुलेट्स का काम होता है कोई भी लिस्ट बनाना। मान लीजिए जैसे कि आप टिक मार के क्वेश्चन देखते हैं, या जैसे कि फोर ऑप्शन होते हैं उसके अंदर फाइव ऑप्शन होते हैं, या मान लीजिए कोई लिस्ट बनाते हैं उस पर आपको नंबरिंग देनी हो तो आप कैसे देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आया और मैंने यहाँ पर नंबरिंग पे ओके कर दिया, जैसे वन लिखा हुआ आ गया। अब मान लीजिए मैं कुछ नाम लिखता हूँ, जैसे आमिर, नीचे इंटर जैसे ही मारूंगा मैं तो दूसरा नाम खुद ब खुद दो नंबर खुद ब खुद आ जाएगा। जैसे लिखता हूँ साबिर, कादिर, राकेश, अमित, तो ये खुद ब खुद नीचे आते रहेंगे। सेम ऐसे ही बुलेट्स का काम होता है, बस फ़र्क ये होता है कि ये ऑर्डर में होता है और ये अनऑर्डर में होता है, ठीक है। यहाँ से सिलेक्ट करके आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अनऑर्डर और ऑर्डर में हम डिफॉल्ट समझेंगे। देखिए ये जो है सेम रहेगा, आप कितनी बार इंटर मारिए सेम रहेगा, जबकि जो one two three four five six ये सब चीज़ें होती हैं आपकी, ये बदलती रहती है, यानी कि पहले वन आएगा, फिर टू आएगा, फिर थ्री आएगा। तो जैसे हम देख सकते हैं इसके अंदर हमारे लिए रोमन भी है, स्मॉल अल्फ़ाबेट भी है, कैपिटल भी है, अपर केस भी है और आपकी नंबरिंग भी है, ठीक है। आपकी मान लीजिए मैंने इस पर बुलेट्स ले रखे हैं तो यहाँ से बुलेट्स भी मैं चेंज कर सकता हूँ और चाहूँ तो नन करके इनको हटा भी सकता हूँ। सेम इसी तरीके से आपकी ये हेडिंग लिस्ट है जो इसमें सब कुछ आता है। मान लीजिए आपको सिंपल हेडिंग बनानी हो, जैसे कि हेडिंग बन गई इसके साथ ही, ये आपको टेबल ऑफ कंटेंट के लिए यूजफुल रहती है। उसके बाद हम आते हैं अलाइन में। चार तरीके के हमारे अलाइन होते हैं, लेफ्ट अलाइन, राइट अलाइन और जस्टिफाई और सेंटर। तो मान लीजिए आपको ये राइट से लिखना है, अभी मैंने सेंटर से, ओ सॉरी लेफ्ट से लिख रखा है, आपको राइट में जाना है, सिलेक्ट करा आपने और राइट में आ गया। अब जो भी लिखेंगे वो राइट से लिखा जाएगा। देखिए इंटर मारूंगा, ये सब राइट से लिखा जा रहा है आपका। मान लीजिए आपको कोई चीज़ सेंटर से लिखनी है तो आप यहाँ से सेंटर में ले आएंगे। जैसे मैं लिखता हूँ my self और इंटर मार देता हूँ, my name is Qadir Khan, इस टाइप से अब ये सेंटर में चलता रहेगा। लेकिन एक जैसे कि मान लीजिए मेरा एक डॉक्यूमेंट है, पहले मैं एक फॉर्मूला लगाता हूँ कोई भी पैराग्राफ लेने के लिए। जैसे मैंने ये पैराग्राफ ले लिया, ये मेरा डॉक्यूमेंट है, मैंने इसे सेलेक्ट करा। मान लीजिए राइट से लिखना है तो राइट से लिख सकता हूँ, राइट में आ गया। लेफ्ट से लिखना है राइट में, सेंटर करूँगा सेंटर, और अगर जस्टिफाई करता हूँ तो दोनों तरफ से इक्वल हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं बिल्कुल इक्वल हो गया। ये क्या करता है, इसमें स्पेस देकर आपस में इसको बिल्कुल इक्वल कर देता है ताकि दोनों तरफ से वो बराबर हो जाए, ठीक है।
<clears throat> उसके बाद आते हैं लाइन स्पेसिंग। जैसे हम देख सकते हैं इनके बीच का स्पेस, तो सबसे पहले लाइन स्पेसिंग हमारी 1.15 है। अगर इसको और कम करना चाहते हैं 1.0 कर सकते हैं, बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से बढ़ाना चाह सकते हैं। मान लीजिए 1.0 से भी आपको कम करना है तो इतना ही रहेगा, लेकिन आप यहाँ से रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ करके इसको और कम कर सकते हैं। जैसा आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल कम हो गया है, ठीक है। और बढ़ाना है तो आपको 3 पे आकर या फिर आप लाइन स्पेसिंग ऑप्शन में आकर भी बढ़ा सकते हैं, और एड स्पेस कर देंगे तो खुद ब खुद बढ़ जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं इंक्रीज इंडेंट। देखिए जो भी लिखते हैं वो इंडेंट के बीच में लिखते हैं। ये फर्स्ट इंडेंट है यानी कि लेफ्ट इंडेंट और ये राइट इंडेंट, इन दोनों के बीच में ही लिखा जाएगा। मान लीजिए आप इंडेंट इंक्रीज कर देते हैं यानी इंडेंट को आप राइट में खिसका देते हैं, वो किससे होगा, इंक्रीज इंडेंट से, तो ये आगे पहुंच जाएगा टेक्स्ट। अगर डिक्रीज कर देते हैं वापस पीछे आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम पैराग्राफ की। मान लीजिए आप पैराग्राफ पे क्लिक करते हैं तो ये पैराग्राफ का साइन आ जाएगा। इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है कि आपका पैराग्राफ कितना बड़ा है या आपका कितने पैराग्राफ इसमें डॉक्यूमेंट में लिखे हुए हैं, तो हमें वो आसानी से दिख जाएंगे। जहां भी हम देखेंगे वहां पैराग्राफ का साइन मिल जाएगा। जैसे यहाँ देख सकते हैं हमारे पैराग्राफ कितने, 3 लिखे हुए हैं, चौथा हमारा चालू होगा, ठीक है। अब इसको हटाना चाहते हैं तो हटा भी सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा शेडिंग। जैसे मैं यहाँ पर हूँ, मैं चाहता हूँ इस पर कलर हो जाए तो पूरा शेड हो जाएगा। एक पैराग्राफ की बात करता है पूरे पैराग्राफ में, तो आप देख सकते हैं यहाँ अलग अलग शेडिंग हो गई, ठीक है। आप चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं, सिलेक्ट करिए और यहाँ से नो कलर कर दीजिए, क्लियर। उसके बाद हम बात करते हैं बॉर्डर की। सबसे पहले हम बॉर्डर देखते हैं, बॉटम बॉर्डर, यानी कि इसके नीचे बॉर्डर आ जाएगा, तो ये पैराग्राफ के नीचे आ गया, ठीक है। टॉप बॉर्डर ऊपर आ गया, लेफ्ट बॉर्डर लेफ्ट में आ गया, राइट बॉर्डर राइट में आ गया, टोटल बॉर्डर आ गया। अगर आप चाहें तो यहाँ से आउटसाइड बॉर्डर करके भी एक साथ इसको ले सकते हैं, ठीक है। और मान लीजिए आप यहाँ से नो बॉर्डर कर देते हैं तो पूरा बॉर्डर हट जाएगा। अगर आप ऑल बॉर्डर कर देते हैं तो अब मैं इंटर मारूंगा तो इसमें लाइन वाइज बनी आ जाएगी, लेकिन खाली आउटसाइड बॉर्डर रखेंगे तो नो बॉर्डर रखेंगे तो पूरा हट जाएगा, और आउटसाइड बॉर्डर रखेंगे तो खाली बाहर बाहर का आपको बॉर्डर मिलेगा। जैसे इंटर मारता हूँ तो सिर्फ बाहर का बॉर्डर रह जाता है, ठीक है। उसके बाद ये हमारे ऑप्शन है ड्रॉ टेबल, व्यू गाइडलाइंस और बॉर्डर एंड शेडिंग। इसको हम आगे रिवाइज करेंगे, लेकिन हम बॉर्डर को, बॉर्डर एंड शेडिंग को क्लियर कर लेते हैं। बॉर्डर एंड शेडिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास बॉर्डर का ऑप्शन आएगा जो कि अभी हमने करा है। जैसे कि हम यहाँ से कलर वगैरह बदल सकते हैं, इसका स्टाइल बदल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से कलर बदल सकते हैं, यहाँ से इसकी विड्थ बदल सकते हैं यानी कि मोटाई। जैसे यहाँ स्टाइल में बदलना चाहता हूँ, ये ब्लैक लिया और यहाँ से मैं कलर चाहता हूँ रेड, और ओके करूँगा तो ये उसी कलर में हो जाएगा, ठीक है। उस पर दोबारा क्लिक करेंगे, यहाँ से थ्री डी कर सकते हैं, इसको शेडो कर सकते हैं। शेडो में क्या होगा, हल्की सी इसमें शेडो आ जाएगी, जैसे आप देख सकते हैं। क्लिक करूँगा दोबारा। अब आते हैं पेज बॉर्डर में। अभी जो हम बॉर्डर पे बात कर रहे थे वो किसकी बात कर रहे थे, वो बात कर रहे थे टेक्स्ट के बॉर्डर की, लेकिन अब बात कर रहे हैं हम पेज के बॉर्डर की। तो ये पूरे पेज पे, वॉल पेज पे आपका आएगा। मान लीजिए आप यहाँ से लेते हैं, जैसे ये कलर लेते हैं या ये डिज़ाइन लेते हैं और कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं।
विद चेंज कर सकते हैं, शेडो वाला बॉर्डर लेना है, थ्री डी वाला लेना है, वो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको कस्टम बनाना है अपना, तो इस पे से आप कुछ भी हटा सकते हैं। जैसे टॉप में से हटाने हटा दिया, ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं पूरा बॉर्डर आया है पेज पे, लेकिन सिर्फ टॉप का नहीं आया। तो क्लिक करेंगे, पेज बॉर्डर पर आएंगे, मान लीजिए आपको टॉप का भी चाहिए, ओके करेंगे, टॉप का भी आ गया, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन इसमें और है आर्ट। इसमें आपको ये आर्ट में आप जैसे बनी बनाई चीज़ें होती हैं, ऑब्जेक्ट होते हैं, एप्पल हो गए आपके, कोई और घास हो गई, ट्रीज हो गए, आप इसमें चेंज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पर आपके एप्पल आ गए। अब इसमें एक ऑप्शन होता है पेज बॉर्डर में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा बहुत सारे आपके पास, अ, शेप्स हैं, स्टाइल्स हैं, आप ले सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और है इसके अंदर, जैसे आप देख सकते हैं ब्लैक एंड वाइट है, तो इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, बाकी किसी का नहीं कर सकते। जैसे आप देख सकते हैं अभी आपके सामने आ गया है, कलर चेंज हो गया, जबकि ये कैसा था ब्लैक, तो आप जो चाहें वो कलर दे सकते हैं, ठीक है। अब आइए उसके बाद हम बात करते हैं स्टाइल की। किसकी? स्टाइल की। स्टाइल में क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आप इसको टाइटल बनाना चाहते हैं अपना, या हेडिंग बनाना चाहते हैं, तो यहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली हेडिंग कर सकते हैं, या टाइटल बनाना चाहते हैं टाइटल बन गया, और इसका स्टाइल सेट भी बदल सकते हैं। जैसे आपको दिख रहा होगा ये स्टाइल सेट बदल रहा है। उसके बाद आप इसका कलर भी बदल सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद फॉन्ट भी बदल सकते हैं। वो चीज़ आप यहाँ से भी, फॉन्ट मेन्यू से भी, फॉन्ट टैब से भी आप कर सकते हैं, क्लियर। उसके बाद है फाइंड। फाइंड का मतलब होता है ढूंढना। जैसे फाइंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ हम लिखेंगे, जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ ओ, तो ये ओ को सर्च करेगा। 89 मैच मिले इसे मेरे डॉक्यूमेंट में, और हर लाइन में अलग अलग है। जिस भी लाइन पे क्लिक करोगे उसी में ओ पहुंच जाएगा, जो कि येलो कलर से हाईलाइट्स हैं। आप काट सकते हैं इसको। उसके बाद है रिप्लेस। रिप्लेस में क्या होगा, आप चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ ओ की जगह पे एम आ जाए, ठीक है, तो मैं एम लिखा रिप्लेस विद में, और फाइंड, फाइंड बाद में ओ लिखा। रिप्लेस करूंगा तो एक एक करके रिप्लेस होगा। रिप्लेस ऑल करूंगा, यस पूछेगा, ओके करूंगा, सारे रिप्लेस हो गए। अब आप इसमें एक में भी ओ नहीं देख सकते, क्लियर। उसके बाद है सिलेक्ट, सिलेक्ट ऑल, तो इसमें पूरा सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल ए से भी हो जाएगा और यहाँ से सिलेक्ट से भी हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आज हमारा home menu पूरा क्लियर हो गया है। अगर आपको इसमें और कोई परेशानी हो तो मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। और एक ऑप्शन अभी हमारा इसमें रह गया है, सॉरी, इसमें एक ऑप्शन है हमारा शॉर्ट का। जैसे कि हम देखते हैं, हमने नाम लिखा जुएब, काशिफ, अमित, पंकज, या फिर हम लिखते हैं आमिर, कादिर, ठीक है। तो अब हम देखते हैं जेड वाला जो नाम है वो ऊपर है। मान लीजिए हमारे पास बहुत बड़ी लिस्ट है, हम चाहते हैं अल्फ़ाबेट से खुद ब खुद लग जाए, तो हम सॉर्ट पे आएंगे और यहाँ से असेंडिंग पे क्लिक करके ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ए से आने वाले नाम पहले आ गए, उसके बाद बी से आते लेकिन बी वाले हैं नहीं तो के वाला आ गया, उसके बाद फिर पी वाला आ गया और जेड वाला सबसे नीचे। इसे बोलते हैं असेंडिंग। और ये ऑप्शन कौन सा करता है, सॉर्ट काम करता है। इस पर क्लिक करेंगे, डिसेंडिंग भी कर सकते हैं। डिसेंडिंग मीन्स जेड से लेके ए तक। ओके करेंगे तो ये जेड से ए तक बन गया, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye, thank you.